जहें साथियों सबसे यदा शवाल ये पुछा जा रहा है इस्टाग्राम पे इलनी बिदुर्गेश के कि नई सिच्चक भरती जो सुपर्टेट होना कब तक होगा अखिर यूपीटेट पर इच्छा कब तक होगी अलग लग चैनलों के दोरा अलग लग लोग को दोरा फ़ा अलगी दुर्गेश पर बताएंगे और आपके सभी सवाल नई सिच्चक भरती जो नए अल के तर्श पर होनी है उसके सभी सवालों को एक एक करके क्रमा रूप से वीडियो से बताएंगे आप लोग इस वीडियो की अंतर बनी रहेगा जहां भी जुरूत पड़े आप करेंगे और उसके लिए तमाम उत्तर बदेश के जिलों में मीटिंग की जा रही है और मिटिंग के द्वारा ये भी कहा जा रहा है कि जितने भी जिलों में पद हैं उन पदों का सरजन करके मानी सरकारता दिया जिससे प्रमोशन हो सके अस्थांत्रा हो सके उसके बाद जुपद बच रहे हैं उस पर नए पदों पे सिच्चक बड़ती परिचा कीज़ाएं अब सवाल आ रहा है किरें सिच्चक बड़ती परिचा कब से होगी कई सालों से सुनते आ रहे हैं अब होगी अब होगी अब होगी चार साल से ज़्यादा कर साहिब बीद गया है अखिर अब वह घड़ी का आएगी उसके पर दूसरा सवाल आ रहा है कि यूपिटेट के नंबर के सुपर टेट में जुड़ेंगे यह बात आपको मैं फिर से काना चाहूंगा यह पूरी तरह से कोई यह अफवा है इसका कोई भी लिखेत साच नहीं है कुछ लोगों ने पेपर की कटिंग पुरानी पेपर की कटिंग है पुरानी वस्ताव है उसी को वारल करके यह अफवा फैला रहा है बहुत सर कोचिंग वाले लोग इसको प्रमोड कर रहा है कि नहीं यूपेटेट के अंग जोडेंगे लेकिन ऐसा कहीं नहीं क्यों कि जो भरती होती वो निमालिस होती वो जीओस होती क्या कोई ऐसा जीओ आपके पास आया है या किसी अधिकारी का कहीं साइन हुआ हो या कोई ऐसा बिग्यप्ती है जिस पर यह लिखा गया यह भरती की बिग्यापन में इसका जिक्र होता कुछ लों करेंगे सब नई सिच्चक भरती में ऐसा जिक्र है इसलिए फरजी अफों से बचेगा दूसरा, यूपी टेट कब तक होगा और सुपर टेट कब तक होगा पहले जाने तो है क्योंकि यूपी टेट के बाद ही सुपर टेट होगा एकदम सच्च है और इसको बैठा लिजा अपने दिमाग में कि मैंने कई बार वदाया है कि अगर कभी कोई एक, दो, तीन बार भी टेट हो गया हो लेकिन किसी टेट के बाद अगर कोई भरती पास आउट हो जाती है उसके बाद से च्चक भरती परिच्छा करानी होती है उस बैठ को लेकर चला जाता है इसलिए 2021 में जो 22 में जा कि टेट हो उसके बाद टेट नहीं हो पाया सीट हुआ है तो उसके पहले एक बैठ अभी फिर से निकलने वाली यह भी निकल कर आई है तो ऐसे बैठ को समलिप करने के लिए फिर से बार यूपी टेट की परिच्छा होगी यूपी टेट के बाद ही सुपाटेट होगा और आपनी देखा है मानी सरकार ने पीछे भी यूपी टेट और सुपाटेट की बीच में टोटल चार मा का ही समय रहता है माने चार मा के समय में ही आपको दोनों परिच्छा हो जाती है मतलब आपके पास जैसे यूपी टेट का बीचेप्ति आएगा यूपी टेट बीचेप्ति 15 से 20 दिन के लिए फॉर्म बरे जाएंगे 20 दिन में आपका फॉर्म का जो होगा वो छटाए बुनाए होगी फिर सेंटरे लाट होगे फिर दस दिन पहले आपका प्रिश्पत्र जारी हो जाएगा फिर परिच्छो जाएगी मने 45 से 50 दिन में आपका विग्यापन और परिच्छा दो महिने हो जाएगी फिर उसके बाद रिजल्ड जारी होगा फिर आपके आपक्ति ले जाएगी संसुदित उत्तर कुंजी जारी होगी 10 दिने मने 60-65 दिन फिर उसके बाद नहीं सिच्छक बढ़ते भी गिप्ते जारी हो जाती है फिर उसके भी पिग्याप आवेदन करने के जो तिती होती है वो 10-15 दिन होती है उसके बाद 15-20 दिन प्रोस्रोशिंग होगा फिर पर इच्छा होती है फिर ऌस तकता है गर मामला नियाला जो ठीक है नहीं तो फिर आपको न्युक्ती पत्र मिलने के समभाणा होती है यह प्रक्राइव प्रकुम्हें लेकिन कारी पर कि ओता inner नियाले नाले में चले जाए जिस वाज़ये से थोड़ी सी भिलनम नहीं आए तो इसके जजमेन के बाद ही यूपिटेट होगा और यूपिटेट नए आयोग के मात दिम्श होगा आयोग गठित करने में सदस्योग नुक्ते करने में ज्यादा-ज्यादा पंदर से बिस दिन का समय लगता है कि मानी सरकार के हाथ में होता है और आगामी चुनाव है चुनाव से पहले भरती आपको देखने को मिल सकती है तो यूपिटेट अगर हम उम्मीद करें तो आप यह मान सकते अगर आडर डिलीवर होता है फरवरी तक फरवरी फर्स्ट दू माई अगर जून तक यह हम बात करें तो माई जून तक आपके यूपिटेट की परिच्छा हो सकती है ऐसा में उमीद लगा सकते है ठीक है माई जून तक हम उमीद लगा सकते है परिच्छा की हो सकती दूसरी सबसे बड़ी बात आपको यह भी याद रखना होगा कि माई ज में होने के बाद इसका जो रिजल्ट होगा आएगा तो जो नई सिच्छक भरती है जो शूपर टेट है इसकी जो होने कुमीद है अगर शूपर टेट की बात करें तो यह मान के चलिए सेप्टमबर से ऑक्टूबर से ऑक्टूबर तक आपको उत्तर पदेश में एक सिच्छक सब्सक्राइब हो सकते हैं आप इस पूरी परिच्छा को मनियों के साथ दीजेगा इसमें उमीद जो हो जैसे कुछ लोग उमीद लगा रहे हैं कि सर लगभग 50 के से उपर कुछ लोग कह रहे हैं सर 65 के से उपर पद आ रहा है तो यादा कि जब आयोग बन जाएगा तो प् 40 के भी आ सकते हैं ताकि हर साल आपका टेट होगा और प्रतिएक वर्स आपके लिए सिच्चर बढ़ती आएगी इसलिए मुख्य बंतरी जो चाहते हैं को उत्तर पुदेश में जो युवाओं को एक इंतजार करना परता है लंबा कि यार भरती आएगी तब भरती आएगी उनको खतल करने के लिए एक प्रकिरिया जोगी आयोग प्रतिएक वर्स करेंडर जारी करेगा प्रतिएक वर्स आपकी परिछाएंगा इसलिए हो सकता है कुछ कम पत्पर करा है अगली कुछ दिन के बाद साल बर बाद फिर पत्पर करा है इसलिए आगामी आपके सामने लो लेकिन लोगसमा में सरकार के फिर सामने समस्य आई कि लंबी अबदी में एक भरती नहीं आई है इसलिए एक नई सिच्चक भरती की उमीद बनती है और मैं आप से भी कहूंगा कि जो भी भी आटी सिरियस होकर पढ़ रहें अपनी त्यारी को जाई रखें डेली क्लास की जो लिंक है वह टेलीग्राम पर आपको मिलेगी टेलीग्राम पर दूर्गेश सर्च करके इलाजी बिदूर्गेश पर जोड़ सकते हैं साध्य साथ डे इली क्लास मिलें कि समय प्रतेक सुबह साड़े नौ बजे आप पचास नंबर के तैरी स्री चले भी सुबह साथ बजे भी आपके लिए क्लासे जा रही है जो आपको परिच्छा में काफी मदद करने वाली है जहां विश्य वारोगे से बिज्ञान हो गया कंप्यूटर हो इन सभी के जो क्लासे होगी और प्रतेक सुबह साथ बजे इलने भी दुर्गेश पर जो चैनल उस पर भी आपको लाइब मिलेगी इन सभी की और अगर आपको नोट की जरुद्पड़े कर हो सकता आपको नोट चाहिए तो इलने भी दुर्गेश का जो आफिस का नंबर है उस पर आप WATSAP करके नोट से समधे जनकारी ले सकते हैं और यह सभी कासे जfal्णपुर से जलती हैं एक और नंबर हो सकता आपके काम में आ जये ठीक है अगर आपके कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन पोस सकते हैं अगर हो सकते हैं कोई आपका बिक्तिकल सवाल हो तो जो बिक्तिकल सवाल आपके होंगे वो इस वीडियो को सभी में तरों को शेयर करिएगा और जो उमीद था वो मैंने आपको बता दिया अगर इस प्रक्रिया से होता है जज्मेंट के बाद अगर टेट होता है तो यूपी टेट जोगा एक बार फिर से यहाँ पर एक नया पेज पर मैं आप पर बता दू इसको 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 परिच्छा हो सकती है इसलिए आप लोग अपनी तयारी को जरी रखें बाकी आपकी उपर पढ़े ना पढ़ें इसको सुने ना सुने आपकी मर्जी है नेकिन हमेशा रेस के घुड़े हमेशा रेस मच्छा लगते हैं खेत में आपको सेलेक्शन लेना है आपको सरकारी अध्यापा का ध्याविका बनना है आपको बहतर करना है आपको अपने बेस्ट देना है तो हमेशा लगे रहिएगा अभी करेंट में एक लंबा अंतरा लेगी पर चकाव होई कब नहीं होगी तब तक आज का करेंट पढ़ा हुआ बहुले जाएगा इसलिए कोसी से करिए कि आप उनको पढ़िए जो डाउनलोड कर सकते हैं सुपर्टेट के नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन डेली क्लास के लिए टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर्च करके किलरने भी दुर्गेश से जरूर जुड़िएगा हर क्लास की नाटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और फेस्बूक प जात है तो आपको सलेक्सल से कोई भी रोक नहीं सकता बस अब की बार एक्सिट हमार बेस्ट आफ लक